तो दोस्तों, इस time Vivo mobile phone users के साथ एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम आ रही है। उनके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कुछ इस टाइप से Line की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। जैसा कि आप यहाँ पर मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर व्हाइट कलर की Line की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही होगी। ना ही मेरा मोबाइल फोन कहीं नीचे गिरा, ना ही पानी में गिरा, तो ऑटोमेटिक से मेरे वीवो मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कुछ इस टाइप से Line की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर व्हाइट कलर की Line की प्रॉब्लम आ रही है। वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर ग्रीन कलर की Line की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर ब्लैक कलर की Line की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो ऐसे में मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले बीच बीच में फ्लिकरिंग कर रही है, ब्लिंकिंग मारी है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, मैं अपने मोबाइल फोन में किसी भी एक ऐप को ओपन करूं, यूट्यूब को ओपन करूं, तो कंटिन्यू आपको मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर Line की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो जैसे यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक आने के बाद किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूंगा, आपके सामने जैसे कि आप देख रहे हैं मैं फेसबुक को ओपन करूंगा, तो कंटिन्यू जिस भी मैं ऐप को ओपन करूं तो कंटिन्यू आपको मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर Line की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, चाहे आपके पास वीवो कंपनी का कोई सा एक मॉडल का फोन क्यों हो, तो अगर आपके वीवो के फोन में भी Display Lining या फ्लिकरिंग स्क्रीन ब्लिंकिंग या फ्लिकरिंग की प्रॉब्लम आ रही होगी, तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं। डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग नहीं बताऊंगा, डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग पुरानी हो चुकी है, हर मोबाइल फोन में वर्क नहीं कर रही है। तो आज की इस वीडियो में आपको तीन न्यू ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ कहता हूं hundred and one percent live proof के साथ आज की इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो कौन सी वो तीन सेटिंग है, आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। जैसा कि आपने देखा, ठीक दस सेकंड के अंदर अंदर मैंने अपने वीवो मोबाइल फोन में उन तीनों सेटिंग्स को एनेबल करके अपने मोबाइल फोन में Line की प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। तो अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैं अपने मोबाइल फोन में किसी भी एक ऐप को ओपन करना चाहूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं यूट्यूब को ओपन करूँ, अब आपको मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कोई भी Line की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो जैसे यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद आप किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूंगा, वापस से फेसबुक को ओपन करूंगा, अब आपको मेरी फेसबुक पर कोई भी Line की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो यहाँ पर सबसे पहली सेटिंग करनी है आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का, कनेक्शन एंड शेयरिंग का, वॉलपेपर को, तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर मुझे नीचे ऐप्स का आइकन आपको देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है, तो हो सकता है आपके पास नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ कर निकालना है। कंपलसरी हर मोबाइल फोन में होता है, ऊपर या नीचे होगा, बट आपको कंपलसरी देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर ढूंढना है तो कहाँ गया मेरा सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीनशॉट सिक्योर पेमेंट के नीचे मेरा सेटिंग के नीचे शेयर it है, तो शेयर it के साथ ऊपर है सेटिंग, तो आपको सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग के आइकन पर क्लिक करेंगे, अगेन सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको open force stop disable manage notification permission data usage storage usage, तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अगेन आपको बॉटम में रेड कलर में क्लियर कैची के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप बैक आना है। बैक आने के बाद आपको टॉप कॉर्नर पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करना है। अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप करना है, तो आप रिडायरेक्ट बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने vivo phone में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको वापस से सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपके सामने अगेन ऐसा इंटरफेस आ जाएगा तो आपके सामने बहुत सारे फीचर आएंगे। तो आपको सेटिंग में आने के बाद टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा आर ई एस ई टी, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च कर देंगे तो ध्यान रहे यहाँ पर आपको अपने vivo phone को रीसेट नहीं करना है। तो जैसे ही रीसेट लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रीसेट सेटिंग हो, तो reset setting reset all setting एक ही चीज है। तो आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे अगेन आपको पहला भी नहीं, दूसरा रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न रखा होगा उस सिक्योरिटी पैटर्न को लगा देना। जैसे ही लगा देंगे अगेन आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए आपकी सेटिंग रीसेट हो रही है, बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। आपको बता रहा है system setting have been reset. तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट हो जाएगी तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है। तो जैसे ही बैक आ जाएगा तो ये आ गई दो सेटिंग। अब आपको अपने vivo phone में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है। आपको अपने vivo phone की होम स्क्रीन पर आने पर जो भी ऑन वाला बटन इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का रिस्टार्ट का। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट आ रहा है, हो सकता है आपके vivo phone में रिस्टार्ट की जगह रिबोट आए, तो रिस्टार्ट और रिबोट जो एक ही चीज है, आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। लास्ट सेटिंग आपको यही करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन को एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबोट कर देना है। तो मैं आपको बताऊं रिस्टार्ट या रिबोट माने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबोट माने सिर्फ आपकी सेटिंग रिसेट होती है। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबोट माने तो आपका फोन ओपन होकर जाएगा। अभी आपके vivo phone के डिस्प्ले पर Line की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, ना ही फ्लिकरिंग ना ही Blinking की प्रॉब्लम सॉल्व होगी। अब आपको अपने vivo phone को लॉक करना है। तो जैसे ही आप लॉक करेंगे ठीक आपको 20 से 25 मिनट के लिए आपको अपने vivo phone को लॉक कर देना है। तो जैसे ही आपके बराबर 20 से 25 मिनट हो जाएंगे, ठीक 20 मिनट के बाद जैसे ही आप अपने vivo phone के लॉक को ओपन कर जाएंगे, धीरे धीरे एक एक करके आपके vivo phone में Line भी रिमूव होने लग जाएगी और आपकी डिस्प्ले भी बिल्कुल बढ़िया तरीके से ठीक होकर आ जाएगी। तो दोस्तों कुछ इन तीन सेटिंग की मदद से आप अपने vivo phone में Line की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.